हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आज इस वीडियो में जानेंगे संतुलित आहार किसे कहते हैं। और हाँ, याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है संतुलित आहार क्या है, संतुलित आहार की परिभाषा क्या होती है, संतुलित आहार से आप क्या समझते हैं, संतुलित आहार किसे कहते हैं। तो आपको डरना नहीं है, जो कुछ भी मैं बताऊंगा ना वो आप लिखकर आ जाइएगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। संतुलित आहार जिसे इंग्लिश में कहते हैं balanced diet, भोजन में सभी पोषक तत्वों का उचित मात्रा में उपस्थित होना ही संतुलित आहार कहलाता है। यानी भोजन में पोषक तत्व यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, साथ ही आ जाता है जल और रुक्षांश। तो ये सभी के सभी क्या हैं, पोषक तत्व है। तो पोषक तत्व को उचित मात्रा में उपस्थित होना ही संतुलित आहार कहलाता है। तो यहाँ पर गौर कीजिए, पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट में आलू आ जाता है, शकरकंद, तरबूज, ईख, चावल आदि। इसके बाद आ जाता है प्रोटीन। प्रोटीन में आ जाता है सभी दाल, मांस, मछली, अंडा, बर्फी, मिठाई, दूध आदि। और इसके बाद आ जाता है वसा। वसा में देख सकते हैं सभी तेलें, मांस, मछली, अंडा, दूध, घी, क्रीम, मक्खन आदि। इसके बाद आगे देखिए विटामिन है। विटामिन में पपीता, आम, गाजर, दूध, मछली का तेल, बादाम, जौ, यकृत, टमाटर, संतरा, अमरूद, हरी मिर्च, नींबू, आंवला, मांस, मछली, अंडा, मक्खन आदि। ठीक है, और इसके बाद खनिज लवण में भी देख सकते हैं मछली, केकड़ा, आयोडाइज नमक, अदरक, समुद्र उत्पाद, केला, दूध, मिर्च, फ्रेंच बीन, बादाम, पालक, सेब, मड़ुआ, साबुत अनाज, यकृत, अंडा, मूली, सलगम। ये सभी के सभी क्या हैं, पोषक तत्व हैं और इन्हीं को उचित मात्रा में होना ही क्या कहलाता है, संतुलित आहार। ठीक है, तो I hope आप समझ गए होंगे कि संतुलित आहार क्या होता है और किसे कहते हैं। तो अगर आपको समझ में आ गया होगा तो वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।